कुम्हारी के स्टेशन चौक से महामाया मंदिर मार्ग के किनारे स्थित शासकीय भूमि पर वार्ड क्रमांक 15 के रूपनगर उड़िया बस्ती वासियों द्वारा अवैध रूप से कब्जा कर निस्तार किया जा रहा था, जिसके कारण वहां आवाजाही करने वाले लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ता था। इसे संज्ञान में लेते हुए नगर पालिका परिषद कुम्हारी द्वारा कब्जा मुक्त कराया गया। कुम्हारी के स्टेशन चौक से महामाया मंदिर मार्ग के किनारे स्थित शासकीय भूमि पर वार्ड क्रमांक 15 के रूपनगर उड़िया बस्ती वासियों द्वारा अवैध रूप से कब्जा कर निस्तार किया जा रहा था। उस भूमि पर नगर पालिका परिषद कुम्हारी द्वारा आम नागरिकों की सुविधा के लिए नाली निर्माण किया गया था। साथ ही नगर के प्रमुख प्रवेश द्वार के रूप में इस व्यस्ततम मार्ग में अवैध कब्जे से आवागमन प्रभावित हो रहा था, जिस पर संज्ञान लेते हुए नगर पालिका परिषद कुम्हारी द्वारा अनुविभागीय अधिकारी महेश सिंह राजपूत के आदेशानुसार कार्रवाई करते हुए राजस्व निरीक्षक राकेश साहू के नेतृत्व में अनाधिकृत कब्जा हटाया गया। स्थानीय नागरिकों ने इसका विरोध करते हुए शीघ्र सार्वजनिक शौचालय की व्यवस्था उपलब्ध कराने की मांग कार्रवाई स्थल पर उपस्थित नायब तहसीलदार रवि विश्वकर्मा से की। वहीं से लेकर कुम्हारी के मुख्य नगर पालिका अधिकारी नेतराम चंद्राकर ने बताया कि अवैध कब्जे के कारण मुख्य मार्ग संकीर्ण हो गया था। आवागमन सुचारू रूप से संचालित किए जाने और चूँकि नाली भी इससे अवरुद्ध हो रही थी, जिसके कारण अपशिष्ट जल इस मार्ग से निकल नहीं पा रहा था। आम नागरिकों की तथा लोगों की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए अनुविभागीय अधिकारी के आदेशानुसार त्वरित कार्रवाई पालिका प्रशासन कुम्हारी के द्वारा की गई।
वो क्या है, आम रास्ता था और नालियाँ भी बनी हुई है। बारिश का समय है, लोगों को आने जाने में और नाली के पानी भरने की संभावना थी वहाँ पर, स्टोर होने की संभावना थी बारिश का पानी। इसलिए उसको जो अवैध रूप से जो किया गया था, सेट टाइप से बनाया गया था, उसको स्ट्रक्चर को एसडीएम के आदेश के आधार पर उसको हटवाया गया है और पर्याप्त बल सीएसपी के द्वारा उपलब्ध कराया गया था। नहीं, अभी अवैध कब्जा होने नहीं देंगे, उसको रोका जाएगा जब भी ऐसा कुछ होगा, स्थिति में होगा।
बहरहाल इस कार्रवाई में पालिका प्रशासन के साथ पुलिस बल भी दल बल के साथ तैनात रहा। ACN news के लिए शैलेंद्र खरे की report.